Always welcome Sathiyo, Digital class Hamesha aapke sath. इंजीनियरों, अपना इंटरनल कंब्यूशन इंजन चल रहा है, जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस video में पढ़ने वाले हैं, सारा कंटेंट आपको Pdf फॉर्मेट में अवेलेबल है। जिस तरह से mechanicalengineering की सीरीज, General Knowledge की सीरीज कंप्लीट अवेलेबल है। इन नोट्सों का इस्तेमाल आप SSC, RRB, state, JEE, GATE, BTech, AMI के एग्जामिनेशन के लिए कर सकते हैं। इससे पिछली video में हमने जाना था कार्बोरेटर किस प्रकार से काम करता है और किस प्रकार से इसकी मास फ्लो रेट हम निकाल सकते हैं। जो फ्यूल फ्लो कर रहा है, संकीर्ण पाइप में आ रहा है थ्रॉटलिंग की तरफ, तो कितना फ्यूल आ रहा है, कितनी फ्यूल रेट से फ्यूल आ रहा है। अब ये आइडियल मास फ्लो रेट हमने निकाल ली थी। एक्चुअल के लिए चलते हैं। जैसा कि हम जानते हैं साथियों, थ्योरेटिकल हम कैलकुलेशन करते हैं तो उसमें जो मास फ्लो रेट है, मान लेते हैं पाइप है, यहाँ से मास फ्लो रेट हो रहा है, थ्योरेटिकल निकालेंगे तो कुछ वैल्यू ज़्यादा है क्योंकि एक्चुअल में कुछ लॉसेज हो जाते हैं, तो उनके लिए हम कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर देंगे, एक्चुअल आपको प्राप्त हो जाएगा। इस प्रकार की कैलकुलेशनों में यदि आपको प्रॉब्लम आती है तो आप फ्लूइड मैकेनिक्स की वीडियोस देखें, सीरीज देखें, उसमें कंप्लीट नॉलेज आपको मिलेगी। डिटेल स्टडी कर कर आएँ तो आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, आसानी से आप सब कुछ समझ पाएंगे। तो यहाँ पर स्टडी करते हैं actual mass flow rate of fuel, जिसे एम डॉट एफ एक्चुअल इस प्रकार से आप लिख सकते हैं नोटेशन के लिए। एज we know that, जैसा कि हम जानते हैं एक्चुअल डिस्चार्ज किसके बराबर होता है, थ्योरेटिकल डिस्चार्ज, उसमें कुछ आप कोफिशिएंट मल्टीप्लाई कर देते हैं तो एक्चुअल के बराबर प्राप्त हो जाता है। तो यहाँ पर मास फ्लो रेट हमने थ्योरेटिकल प्राप्त कर ली थी, इसमें आप कोफिशिएंट से सिर्फ मल्टीप्लाई करेंगे तो आपकी एक्चुअल मास फ्लो रेट प्राप्त हो जाएगी। तो यहाँ पर एक्चुअल मास फ्लो रेट के लिए आप लिख सकते हैं कोफिशिएंट है ये coefficient of discharge for fuel, जिसे सी डी एफ से आप लिख सकते हैं। अब सेम ये बाकी फॉर्मूला है थ्योरेटिकल वाला, थ्योरेटिकल जो या कहें आइडियल मास फ्लो रेट थी आपने प्राप्त कर ली थी, उसको आपने सेम यहाँ पर लिख दिया है। किसके बराबर है, ये है मल्टीप्लाई है सी डी एफ से, एरिया है A F under root two rho F bracket में P one minus P two minus rho F G Z. जैसा कि पिछली वीडियोज में हमने स्टडी किया था फ्यूल किस प्रकार से फ्लो कर रहा है, इस पॉइंट पर फ्यूल की कितनी वेलोसिटी होगी। अब यहाँ पर एयर भी फ्लो कर रही है तो यहाँ पर क्रॉस सेक्शन अधिक है, यहाँ पर थ्रोटलिंग हो चुकी है इसकी तो एरिया कम हो गया है या कहें क्रॉस सेक्शन कम हो गया है। तो यहाँ पर जो एयर फ्लो कर रही है उसमें क्या चेंज देखने को मिलते हैं, या कहा जाए एयर की मास फ्लो रेट यहाँ पर कितनी है, उसकी स्टडी करने के लिए हमें कुछ अजम्पशंस मानने होंगे, एग्जैक्ट करेंगे फिर लगभग मिलता जुलता अप्रोक्सीमेटली स्टडी भी हम करेंगे। तो यहाँ पर एक्चुअल के लिए एग्जैक्ट कैलकुलेशन के लिए अब यहाँ पर कुछ अजम्पशंस मानकर हम चलते हैं, एग्जैक्ट एनालिसिस कर रहे हैं एयर मास फ्लो रेट के लिए। Air is considered as ideal gas, air को हम आइडियल गैस लेकर यहाँ पर चल रहे हैं। Flow of air is assume to be reversible adiabatic, जो फ्लो हो रहा है वो रिवर्सिबल एडियाबैटिक है एयर का। Potential energy difference is negligible, negligible है। जैसा कि यहाँ से पोटेंशियल एनर्जी आ रही है, यहाँ पर जो थ्रोटलिंग हो रही है आपको इस प्रकार से यहाँ पर ये संकीर्ण एरिया हो गया है, थ्रोटलिंग हो गई है। यहाँ पर जो पोटेंशियल एनर्जी है यहाँ पर भी लगभग सेम रहेगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसकी डेंसिटी नहीं है, तो पोटेंशियल एनर्जी इसकी आप नेग्लेक्ट कर कर चल सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है फ्लो इज स्टेडी, जो फ्लो हो रहा है स्टेडी फ्लो हो रहा है, निरंतर चल रहा है। Air is considered to be compressible, और एयर को यहाँ पर कंप्रेसिबल, संपीड़न, कंप्रेसिबल या संपीड़न योग मानकर चल रहे हैं, जैसा कि एक्चुअल में एयर होती है, इसे कंप्रेस किया जा सकता है। अब यदि इस प्रकार की कंडीशन लगी हुई हो, अजम्पशंस लिए हुए हैं, तो किस प्रकार के इक्वेशन इस्तेमाल हम कर सकते हैं? स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर आप बर्नौली इक्वेशन इस्तेमाल नहीं कर सकते, बर्नौली सिर्फ इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड के लिए होती है। यहाँ पर एयर है जो कंप्रेसिबल है, उसके लिए स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन हम इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर अपना फर्स्ट क्रॉस सेक्शन एरिया यह है जहाँ से एयर एंटर कर रही है। दूसरा यह है जहाँ पर एरिया बहुत कम हो गया है, इस पाइप का संकीर्ण कर दिया गया है या बहुत छोटा कर लिया गया है। तो फर्स्ट सेक्शन ये है, सेकंड सेक्शन अपना यहाँ पर जहाँ आप कट लगा रहे हैं या कहा जाए जहाँ पर आपको थ्रोटल प्राप्त हो रहा है, जहाँ वेलोसिटी आप चेक करना चाहते हैं, मास फ्लो रेट चेक करना चाहते हैं। स्टेडी फ्लो इक्वेशन आप लगा सकते हैं। तो फर्स्ट सेक्शन के लिए, सेकंड सेक्शन के लिए अलग-अलग एनर्जी इक्वेशन आप लगाएंगे। स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन है, एनर्जी कांस्टेंट बनी रहती है। तो यहाँ पर H one plus B one का square divided by two thousand plus G Z one divided by thousand plus Q. अब इसको आप बराबर रखेंगे H two plus B two square divided by two thousand plus G Z two divided by thousand plus W. ये एनर्जी इक्वेशन होती है स्टेडी फ्लो के लिए। स्टेडी फ्लो एनर्जी इक्वेशन के नाम से इसे हम जानते हैं। ये आपने थर्मोडायनेमिक्स में डिटेल में देखी होगी, नहीं तो आप थर्मोडायनेमिक्स सीरीज देखेंगे या फिर आप ये स्पेशल टॉपिक सर्च करें तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी किस प्रकार से एनर्जी बैलेंस रहती है। तो यहाँ पर अब इस इक्वेशन को हमने लिख दिया है, हम मानकर चल रहे हैं यहाँ से यहाँ एयर पास हो रही है, जो फ्लो हो रहा है स्टेडी चल रहा है। अब उस फ्लो में आपको ना तो हीट दे रहे हैं ना ही आप हीट ले रहे हैं, तो इसे हीट ट्रांसफर को नेग्लेक्ट करेंगे, ना वर्क दे रहे हैं ना ले रहे हैं, वर्क ट्रांसफर भी जीरो है। और रेफरेंस पॉइंट जो आप जेड वन जेड टू इस्तेमाल करते हैं वो पैटर्न पोटेंशियल एनर्जी के लिए होते हैं, तो पोटेंशियल एनर्जी को हम नेग्लेक्ट कर कर यहाँ पर चल रहे हैं। और इसी के साथ साथ यहाँ पर वेलोसिटी एयर की बहुत कम है और जो जो संकीर्ण एरिया होगा वेलोसिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो ये वेलोसिटी बहुत कम है इस क्रॉस सेक्शन से जो एयर फ्लो कर रही है, और जो बारीक सा सेक्शन होगा थ्रोटलिंग से जिसे कम कर दिया जाएगा वहाँ पर वेलोसिटी बहुत ज़्यादा होगी, बहुत बहुत ज़्यादा होगी। जैसा आप यहाँ देख सकते हैं velocity B two is greater greater than B one, तो इसमें आप बी वन को नेग्लेक्ट कर कर चल सकते हैं। तो यहाँ पर बी वन को भी नेग्लेक्ट कर दिया है।
अब जैसा कि आइडियल गैसों के लिए हम एंथैल्पी है, स्पेसिफिक एंथैल्पी है, इसको किस प्रकार लिख सकते हैं, सी पी टी वन, और यहाँ एस टू के लिए स्पेसिफिक एंथैल्पी के लिए सी पी टी टू लिख सकते हैं। बाकी अपना शेष पार्ट ये रहता है, तो B two square divided by two thousand यहाँ पर ले लिया है। अब यहाँ पर बी टू वो संकीर्ण या थ्रॉटलिंग वाला वेलोसिटी है, तो इसको आप इधर ले जाएंगे तो नेगेटिव हो जाएगा, तो इसको आप वेलोसिटी ऑफ एयर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर डायरेक्ट इसे V A square divided by two thousand कर दिया है, is equal to C P T one minus C P T two. Specific enthalpy होती है एट कांस्टेंट प्रेशर। अब यदि आप स्पेशल बी वन निकालना चाहें, दूसरी तरफ अंडर रूट चल जाएगा, टू थाउजेंड मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो अंडर रूट में आता है two thousand C P T one bracket में है one minus T two divided by T one, क्योंकि यहाँ पर टी वन कॉमन ले लिया है इन दोनों में से। आप यदि टी वन ले लेते हैं तो यहाँ पर वन आ जाएगा इसकी तरफ, और यहाँ पर टी वन से डिवाइड कर देंगे तो फाइनल आपको वेलोसिटी प्राप्त होती है। इस प्रकार आप इसे लिख सकते हैं। अब यदि इस इक्वेशन को टेम्परेचर वाली को प्रेशर में हम चेंज करना चाहें तो उसको इस प्रकार हम लिख सकते हैं, V A is equal to under root two thousand C P T one bracket में वन माइनस फिर से ब्रैकेट है P two divided by P one, इसकी पावर है gamma minus one divided by gamma. इस प्रकार इसे आप लिख सकते हैं। एडियाबैटिक जो अपनी इक्वेशन होती है रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेसों के लिए, तो यहाँ पर इस टी टू को आप लिख सकते हैं T two divided by T one किसके बराबर होता है, pressure P two divided by P one के बराबर इनकी पावर होती है gamma minus one divided by gamma. तो इसको यहाँ पर आपने रिप्लेस कर लिया है, इस प्रकार आप रिप्लेस कर सकते हैं। नेक्स्ट इसे आप अपडेट कर कर लिख सकते हैं B A is equal to under root two thousand C P T one. अब ब्रैकेट में है इसको और आप अपडेट करना चाहें प्रेशर को लेकर आएँ डेंसिटी की तरफ, इस इक्वेशन को और अपडेट कर लें। सेकंड इक्वेशन आती है अपनी पी वन बी वन की power gamma is equal to P two B two की पावर गामा। यहाँ पर पी वन बी वन ये स्पेसिफिक वॉल्यूम है जिसे न्यू से आप लिख सकते हैं, इनकी पावर होती है gamma. P one nu one की power gamma is equal to P two nu two की पावर गामा। स्पेसिफिक वॉल्यूम है, स्पेसिफिक वॉल्यूम को आप डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर सकते हैं इस प्रकार से वन डिवाइडेड बाई रो आ जाएगा, क्योंकि volume mass divided by density होता है, मास यूनिट कर दिया स्पेसिफिक आप लेकर चल रहे हैं तो P one divided by rho one की पावर है gamma is equal to P two divided by rho two की पावर गामा। अब यहाँ पर इन्हें एक तरफ लेकर आ सकते हैं आप प्रेशर को, P one divided by P two is equal to density है rho one divided by rho two, इनकी पावर आ जाएगी गामा। पहले आपने प्रेशर की टर्म में इसे लिख लिया है, अब इसे आप डेंसिटी की टर्म में इस प्रकार लिख सकते हैं। अब यहाँ पर आपने P two divided by P one की जगह ये वैल्यू पुट कर दी है, इसकी पावर गामा है, इसकी पावर क्या थी, gamma minus one divided by gamma, तो ये गामा से गामा कैंसिल हो जाएगा, तो सिर्फ डेंसिटी की पावर गामा माइनस वन शेष रहती है। तो इस प्रकार आप इसे लिख सकते हैं B A is equal to under root two thousand C P T one bracket में one minus bracket rho two divided by rho one power gamma minus one. अब जैसा हम जानते हैं साथियों, ये हमने वेलोसिटी निकाल ली है एयर की, जो बी टू सेक्शन पर वेलोसिटी हमें प्राप्त हो रही है। कहा कहा जाए जो थ्रोटलिंग एरिया है अपना, जहाँ पर एरिया कम हो गया है वहाँ पर वेलोसिटी है, तो उस वेलोसिटी को हम निकाल लिया। मास फ्लो रेट की इक्वेशन ये होती है, तो इससे हम मास फ्लो रेट पता लगा सकते हैं। इस सेक्शन पर, टू सेक्शन पर जो वेलोसिटी क्या है, मास फ्लो रेट क्या है एयर की। Mass flow rate of air is equal to density of air, area, cross section area जहाँ से एयर फ्लो कर रही है, rho A A V A velocity जहाँ पर एयर ट्रेवल कर रही है या चल रही है, जहाँ से वेलोसिटी फ्लो कर रही है वहाँ पर कितनी वेलोसिटी है एयर की। तो इस प्रकार से आप मास फ्लो रेट लिख सकते हैं। अब मास फ्लो रेट में यहाँ पर ये सेम फार्मूला इस्तेमाल कर लेंगे बी ए के लिए, बाकी ये दोनों रो ए ए ए ये डायरेक्ट उतार लिए, इस टर्म को यहाँ पर डायरेक्ट ले लिया गया है। यहाँ पर ये टर्म प्रेशर वाली है, आप इसे प्रेशर में ले सकते हैं, डेंसिटी में ले सकते हैं। प्रेशर वाली टर्म ये है आपकी, डेंसिटी वाली टर्म ये है। ज़्यादातर प्रेशर वाली टर्म इस्तेमाल की, की जाती है, तो यहाँ पर प्रेशर वाली टर्म लिखी हुई है। नेक्स्ट इसे आप इस प्रकार लिख सकते हैं, जो ये आपकी मास फ्लो रेट प्राप्त होगी वो किसके बराबर होगी, आइडियल होगी, एक तरह से थ्योरेटिकल होगी। इसे आप एक्चुअल बनाना चाहें तो इसमें आप कोफिशिएंट मल्टीप्लाई कराएँ, जैसा पिछली वीडियो में कराया था। तो coefficient of discharge for air, air के लिए आप इसमें डिस्चार्ज कोफिशिएंट मल्टीप्लाई करा देंगे तो आपका एक्चुअल मास फ्लो रेट प्राप्त हो जाएगा एयर का, जो कितना प्राप्त हुआ है, mass flow rate of air is equal to C D A into rho A into A A under root two thousand C P T one bracket में है one minus P two divided by P one power gamma minus one divided by gamma, bracket इनका क्लोज हो गया है और ये बिगर ब्रैकेट से आप इसे फिर से क्लोज कर सकते हैं। इस प्रकार से आपको एक्चुअल मास फ्लो रेट प्राप्त हो जाती है एयर की। ये थी आपकी एग्जैक्ट एनालिसिस। यदि आप बिल्कुल ठीक करना चाहते हैं, लगभग आप लमसम लेकर चलना चाहते हैं, कुछ अजम्पशन लगाकर लेना चाहें तो किस प्रकार से आप उसे अलग टर्मों से परिभाषित कर सकते हैं, मास फ्लो रेट निकाल सकते हैं, वो हम देखेंगे नेक्स्ट स्लाइड में। उम्मीद करते हैं विद्वानों वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी भी आपका कोई कंफ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। साथियों आप चाहें तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।